तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड स्टूडेंट्स। आइए इसको भी सॉल्व करते हैं हम लोग, जल्दी से देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे। तो सॉल्यूशन यहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है under root sine phi cos की पावर फाइव फाइव डी फाइव। तो ये रूट में जो साइन फाई है इसको हम टी मान लेंगे, यानी कि sine phi is equal to T मान लेते हैं। तो लेट लेट साइन फाई इसके अगर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, यानी डिफ्रेंशिएट बोथ साइड करते हैं, तो ये साइन फाई हो जाएगा कॉस फाई, और डी टी को अगर हम करेंगे तो D T over D phi, phi के रिस्पेक्ट में तो हमें क्या देगा, तो हमें देगा d phi is equal to D T upon cos phi, cos phi. अब हम थोड़ा लिमिट भी चेंज कर देते हैं टी के रिस्पेक्ट में, क्योंकि अभी तो फाई के रिस्पेक्ट में है, तो टी के रिस्पेक्ट में, यानी कि टी के रिस्पेक्ट में करने के लिए हम क्या करेंगे, लिमिट चेंज, तो हम लिखेंगे यहाँ पे when phi is equal to zero then t is equal to what. तो यहाँ पे अगर हम जीरो रख देंगे फाई की जगह पर तो साइन जीरो हो जाएगा, तो साइन जीरो की वैल्यू कितनी, जीरो, तो टी की वैल्यू भी zero. When phi is equal to upper limit half pi by two है, तो pi by two, then t is equal to what, t is equal to sine phi की जगह पर पाई बाई टू रखते थे, साइन पाई बाई टू की वैल्यू वन, साइन नाइन्टी डिग्री की वैल्यू वन होती है, तो टी की वैल्यू भी वन ही हो जाएगी। अब हम अपने क्वेश्चन को कुछ अच्छे से रख लिखते हैं। तो हमारे पास क्वेश्चन क्या है, हमारे पास क्वेश्चन है कि क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। हमारे पास क्वेश्चन है zero to pi by two root under root sine phi cos की पावर फाइव फाइव डी फाइव, यही है।
जीरो टू वन, तो ये हो जाएगा रूट टी, साइन फाइव को हमने टी माना है, कॉस फाइव ऐसे ही रह जाएगा फाइव, और डी फाइव की जगह पर हम क्या रख सकते हैं, तो डी फाइव की जगह पर हमने D T upon cos phi आया है हमारा, तो यहाँ पे हम D T over cos phi कर देंगे। <coughs> सॉरी, कॉस फाइव फाइव से ये एक कॉस फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास कॉस की पावर फोर फाइव बचेगा। इसको हम क्या करते हैं, zero to one root T को टी की पावर हाफ लिख सकते हैं, कॉस फोर, कॉस की पावर फोर फाइव को हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर फाइव का होल स्क्वायर डी टी। ऐसा हमने इसलिए लिखा क्योंकि ये फाइव को हमको हटाना है यहाँ से और टी लाना है, क्योंकि फाइव के रिस्पेक्ट में हमारे पास कुछ नहीं चल रहा है। तो आइए zero to one T one by two, अब कॉस स्क्वायर फाइव को हम one minus sine square phi भी लिख सकते हैं, तो वही हमने लिख दिया। आगे बढ़ते हैं हम इसको लेके, और अब हम देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। जीरो से वन हमारी लिमिट है, टी की पावर वन बाई टू है, ये तो सही है। ऐसा करने से अब हम इससे अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो हम वही कर रहे हैं। तो टी की पावर हाफ से वन में करते हैं तो टी की पावर, अच्छा अभी भी नहीं कर सकते हैं हम क्योंकि ये तो स्क्वायर है, इसको कैसे करेंगे, तो अभी भी हमको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। इसकी आइडेंटिटी खोलते हैं, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का, तो A square minus two A B plus B square. अब तो बिल्कुल हम कर सकते हैं मल्टीप्लाई अंदर, तो चलिए मल्टीप्लाई करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो वन में करते हैं टी की पावर हाफ से तो क्या होता है, टी की पावर वन बाई टू हो जाता है, माइनस यहाँ पे टू टी स्क्वायर है और टी की पावर वन बाई टू से जब करेंगे तो बेस सेम है तो पावर एड हो जाएगा, तो टी की पावर टू टू जब four five, five by two हो जाएगा। अच्छा ये ऐसे करिए, प्लस वही यहाँ पे फोर टू जाए एट, टी की पावर नाइन बाई टू हो जाएगा, ठीक से लिख दें नाइन बाई टू, यहाँ पे टू हमारा छूट गया तो टू भी लिख देते हैं। हम क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेट करते हैं। इंटीग्रेट करने के लिए हम इंटीग्रेट करते हैं। इंटीग्रेट करने के लिए हम क्या करते हैं, टी की पावर हाफ यानी कि इसको इंटीग्रेट करते हैं, टी की पावर थ्री बाई टू हो जाता है, अपॉन में थ्री बाई टू हो जाता है, माइनस ये टू तो हमारा कांस्टेंट टर्म है इसलिए टू टू ही रह जाएगा। अच्छा, टी की पावर फाइव बाई टू जो है इसको जब हम इंटीग्रेट करते हैं तो टी की पावर फाइव बाई टू को करते हैं तो टू वन जा टू और five seven, seven by two upon seven by two हो जाएगा, प्लस टी की पावर नाइन बाई टू को इंटीग्रेट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, टी की power eleven by two upon eleven by two. इन सब पर लिमिट लगा देते हैं जीरो टू वन। अच्छा ये आगे गया। अब हम इसको थोड़ा सही से लिख देते हैं तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू नीचे है तो।
टू माइनस टू, अब ये टू भी नहीं रहेगा क्योंकि टू ऊपर चला जाएगा तो फोर बाई सेवन हो जाएगा ये। फोर बाई सेवन टी की power seven by two plus two by eleven T की पावर इलेवन बाई टू, ये सब हो जाएगा जीरो से वन। अच्छा और आगे जाता है, सॉरी, और आगे जाएगा तो अब ये हो जाएगा हमारे पास टू बाई थ्री तो ऐसे ही रह जाएगा, क्योंकि लिमिट यहाँ पे लोअर लिमिट और अपर लिमिट है, तो अब हम टी की लोअर लिमिट और अपर लिमिट लगाएंगे। तो पहले वन की power three by two minus zero की पावर थ्री बाई टू, ये हो गया माइनस फोर अपॉन सेवन, फिर टी की पावर सेवन बाई टू है तो यानी कि वन की power seven by two minus zero की पावर सेवन बाई टू, फिर प्लस यहाँ पे टू बाई इलेवन, थोड़ा सा और इधर कर देते हैं, टू बाई इलेवन, वन की पावर इलेवन बाई जीरो की पावर इलेवन बाई टू। तो ये हमने लिमिट रख दिया है, तो अब हम सॉल्व कर सकते हैं। तो हम ले जा रहे हैं ऊपर, तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा टू अपॉन थ्री, क्योंकि ये वन हो जाएगा, माइनस फोर अपॉन सेवन, क्योंकि यहाँ पे भी वन हो जाएगा और वो वाला भी वन हो जाएगा, तो टू बाई इलेवन हो जाएगा। और आगे ले जाते हैं हम यहाँ पे, तो इन सब कैल्शियम लेते हैं तो टू थर्टी वन होता है, टू थर्टी वन होता है थ्री के टे-, टेबल में two thirty one seventy seven बार में आएगा, तो यानी सेवेंटी सेवन टू जा one fifty four minus seven के टेबल में थर्टी थ्री बार में आएगा, वन थर्टी टू हो जाएगा फोर टाइम में, वन थर्टी टू। और ये इलेवन के टेबल में ट्वेंटी वन बार में आएगा तो फोर्टी टू हो जाएगा। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं वन फिफ्टी फोर और फोर्टी टू, तो four two six nine one, one ninety six minus one thirty two upon two thirty one. आगे बढ़ते हैं, फोर नाइन में से थ्री माइनस करते हैं तो सिक्स, वन में से वन, यानी कि two thirty one. This is our answer. I hope आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आपको स्क्रीनशॉट लेना होगा इसका। तो स्क्रीनशॉट लेने के लिए हम इसको थोड़ा सा छोटा कर दें, लेकिन फिर भी ये दो भाग में आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं समझने के लिए। तो पहला स्क्रीनशॉट मेरी समझ से आप यहाँ पे ले लें। तो ये लिया आपने पहला स्क्रीनशॉट। अब आप दूसरा स्क्रीनशॉट आप यहाँ से लें। ये आपने दूसरा स्क्रीनशॉट लिया। अभी भी आपको एक और छोटा सा स्क्रीनशॉट लेना ही होगा, तो आप यहाँ पे ले लें ये, और आप इसे नोटबुक पर नोट कर लें। तो स्टूडेंट ये था हमारा question number second. I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।